क्वेश्चन नंबर दीजिएगा। Unnatural and Accidental Women, publication 2005 का, डेट याद होगा दीजिए, नहीं तो नहीं दीजिए। Is a play by Marie Clements. Birth उसका 1962 में है, फिर डेथ अभी नहीं, अभी जिंदी है बेचारी। तो ये डेट तो हमको किताब से उतार, उतारना पड़ता, उतार लेते हैं, आप लोगों को याद करना है ना, याद नहीं होगा छोड़ दीजिए खाली, ठीक है। स्टॉप। She, यहाँ फुल स्टॉप हो जाएगा। She is a Canadian and belongs to the post modern age. देखिए पोस्ट मॉडर्न एज क्या है, समझिए इसको। This means that she belongs to the period after World War Two, 1939 to 95। ये डेट याद रखिए, इसके बाद ये इसकी राइटर आई है। She knows the horror of the western society after the two world wars. एक नहीं दो दो विश्व युद्ध हुआ, उसके बाद जो वेस्टर्न सोसाइटी में तहस नहस हो गया, उसको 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 उसको, उसको, उसको मालूम है, ठीक है, ठीक है। Some works of Marie Clements are, कुछ रचनाएं दीजिए तब नंबर देगा। बोन्स ऑफ क्रोज, कौवे की हड्डियां, रेड स्नो, लाल बर्फ, रोड फॉरवर्ड, आगे जाने का रास्ता, ले डाउन योर हार्ट, ये भी है, lay down your heart, looking at Edward, Edward को देख रहे हैं, and the age of iron, ये सब के वर्क्स हैं। अब पीटीओ मैंने पन्ना को उलटना है, अकेले हैं आज हम, फिर कहीं गलती होगा तो घबराइएगा नहीं। Today I am alone. अच्छा पेज टू में हमको आना है ना, चलिए पेज टू में हम आ गए। अब देखिए क्या आता है। अब स्टोरी पाइए आप, राइटर का परिचय दे दिए या समय के बारे में बता दिए। अब देखिए, Unnatural and Accidental Women, it's a sensational play, एकदम सनसनी वाला ये नाटक है। अब देखिए, Gilbert is the series killer, कई को मारता है। सीरीज किलर मतलब एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, पांच नहीं, छह नहीं, सात, दस दस औरत को मार चुका है। सीरीज किलर लगातार मारते जा रहा है। He has killed 10 native women of Canada, और 10 तो औरतों को मार चुका है। नेटिव कहते हैं ना जो पुराने बासिंदा है, जैसे संथाल परगना में संथाल लोग हैं, नेटिव पुराने लोग हैं, कहते हैं नेटिव वीमेन ऑफ कनाडा के मार चुके हैं। His way of killing है, उसको मारने का तरीका भी गजब है। He forces his victims to drink alcohol till they die. जो शराब को तो जो चस्का होता है जिसको, उसको शराब पिलाते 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 वो मार देता है। इसे पकड़ाता नहीं, रंगे हाथ में कहता पी के मरा, बहाना मिल जाता है। Gilbert uses high blood alcohol, और अल्कोहल में क्या करता है, बहुत ज़्यादा अल्कोहल दे देता है। बियर सब में परसेंटेज कम होता है, बियर अल्कोहल और वाइन सब में, लेकिन इसमें खूब खास करके इसके लिए बना था जहरीला। तो देखिए बहुत आदमी देखिए ताड़ी पीते पीते मर जाता है, ज़्यादा दे देता है अल्कोहल तो, तो उसे बहुत ज़्यादा वो उसमें दे देता है, high blood alcohol technical word है, इससे मर जाता है पीने वाला। This causes poisoning and death, इससे पॉइजनिंग हो जाता है, डेथ हो जाता है। अब देखिए the villainy of Gilbert reminds us of Iago, आई है ये आई है जी आई Iago in Othello by Shakespeare. Shakespeare ने भी खलनायक गिलबर्ट की तरह है, इसके हमको याद दिलाते हैं। इस कंपैरिजन से ना अच्छा हो, इससे इंप्रेशन लगता है कि बच्चा पढ़ा है। पेज टू हो गया ये। अब हमारे पेज थ्री में जाना है हमको, पेज थ्री में जाना है, इसको हटा के पेज थ्री चले आओ, पेज थ्री, हाँ पेज थ्री आ गया, ठीक है गुड। अब पेज थ्री में हम आ गया। अब देखिए गिलबर्ट is a racist, ये इंपॉर्टेंट वर्ड है, ये नस्लवाद है। ये नस्लवाद में ना गोरा जो काला को नहीं देखना चाहता है, काला गोरा को नहीं देख सकता, इसको कहते हैं रेसिज्म, रेसिस्ट है। He is a white and does not like the natives of Canada. ये गोरा है और वहाँ के जो पुराने लोग बासिंदा हैं उसको पसंद नहीं करता है। बिसाइड्स, मैंने इसके अलावा कॉमा देना है, he is a misogynist, misogynist, misogynist मैंने होता है a man who hates women. बड़ा बड़ा शब्द दीजिए उसको समझाइए। तो क्या है ये जो है खलनायक जो गिलबर्ट, ये मिसोजिनिस्ट है, a man who hates women, औरतों से नफरत है। देखिए कैसे पता चलेगा। आफ्टर कंसिडरिंग द एंटागोनिस्ट, खलनायक the villain, let us consider the protagonist Rebecca. देखिए एंटागोनिस्ट और प्रोटैगोनिस्ट, ये दोनों एंटागोनिस्ट होता है खलनायक और प्रोटैगोनिस्ट हो जाता है हीरो। ये रिबेका हीरोइन है, ये औरत है। Rebecca is a native of Canada, ये क्या है, वहाँ की नेटिव है, नेटिव है ये Canada. Twenty years ago her mother Sadie went for a walk and never came back home. इसकी मम्मी बीस साल पहले टहलने गई थी, फिर वापस घर नहीं आई, तो कहाँ चली गई, क्या हो गया, कैसे मर गई, ठीक है। Rebecca wants to find her mother, या इधर इधर आ जाएगा थोड़ा, मदर, रिबेका अपनी माँ को खोजना चाहता है। If not alive she wants to find out the cause of her mother death. यदि वो जिंदी नहीं है तो ये कम से कम पता लगाना चाहती है कि उसकी माँ कैसे मर गई। आपको पेज फोर में जाना है, पेज थ्री हो गया है, आपको नर्वस नहीं होना, अकेले हैं कोई बात नहीं। पेज फोर में जाना है, पेज फोर में जाना है, हम पेज फोर में आ गए, वाह शाबाश। चलिए अब देखिए, Unnatural and Accidental Women is similar to the novel Surfacing, 1972 में ये नॉवल लिखा गया है, हम पढ़े हैं कुछ कुछ।
तो क्या कहते हैं, इसको याद हम लोग को याद दिलाता है। ये कौन लिखी है? मार्गरेट एटवुड। ये भी कैनेडियन है, औरत है, ये भी कैनेडियन है, वही देश की है, लेकिन ये ये नॉवल लिखी है, हम लोग अभी कोर्स में पढ़ रहे हैं, वो ड्रामा पढ़ रहे हैं। ठीक है, surfacing. The protagonist of this novel, मैंने ये सर्फेसिंग का, makes a long journey to find her missing father. ये जो है इसमें क्या है, जो प्रोटैगनिस्ट है सर्फेसिंग में, अपने खोए हुए पिता को पता लगाने निकले, पापा खो गए कहाँ चले गए पता नहीं, उसी का वो पता नहीं लगा चलना नहीं है सर्फेसिंग में। Thirty three years after the publication of Surfacing, Rebecca makes a journey to find her missing mother. अब तैंतीस साल के बाद ये किताब छपी है, हम लोग का जो ड्रामा है इसके थर्टी का छपी, थर्टी थ्री, तैंतीस साल के बाद, सर इसके तैंतीस साल के बाद ये हम लोग का ड्रामा छपी है, unnatural एंड एक्सीडेंटल। तो इसमें रेबेका क्या थी, makes a journey to find her missing mother, ये माँ की तलाश में निकली है। ठीक है, Rebecca meets different people and goes to different places, बहुत लोगों से मिलती है, बहुत जगह जाती है। अब देखिए कि उसको संजोग कहाँ है। Rebecca meets some workers in hotel. अब होटल में कुछ वर्कर्स से मुलाकात होती है, समझ गए रिबेका को। She comes to know that Gilbert paid a high sum of money to the bar owner to serve high blood alcohol. अब उसको पता चलता नहीं रही ये गिलबर्ट जो है बहुत ज़्यादा पैसा देकर खूब नशीला शराब लोगों को पिलाते रहता, औरतों को पिलाता था, समझ गए। ये खलनायक के पता लगाते हैं। पेज फाइव हम चाहेंगे, पेज फाइव, हम्म, हाँ पेज फाइव हम आ गए। Rebecca is sure that Gilbert has murdered her mother. अब रिबेका को पक्का हो जाता मालूम कि ये गिलबर्ट ही मारा है हमारी मम्मी को। After this unnatural and accidental moves like a revenge play. अब इसके बाद ये नाटक जो है ना, रिवेंज, बदला, खून का बदला खून, समझे ना, इसको इसके इसमें आ, आ जाती है, इसे रिवेंज ट्रेजेडी। तो रिवेंज प्ले पहले का नाटक होता था जिसमें खाली बदला ही वाला दिखाता था। We remember the revenge play the Spanish tragedy by Thomas Kyd. और हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर पढ़े होंगे, देखिएगा शुरू शुरू में जो ना कि इंग्लिश लिटरेचर हुआ तो स्पेनिश ट्रेजेडी आया था नाटक। तो बदला है, बदला है, खून का बदला खून, कौन लिखा है राइटर किड, राइटर ये है। You also remember Shakespeare Hamlet. अच्छा हैमलेट तो पढ़े होंगे, हैमलेट में क्या होता है, वो बदला का ड्रामा है। After much hesitation and delay Hamlet avenges his father's death. उसके पप्पा को मार दिया, जो खलनायक मारा है तो उसका बदला लेता है हैमलेट, उस खलनायक को मार देता है। तो ये रिवेंज उसको कहते हैं, बदला वाला ड्रामा। बदला वाला ड्रामा खूब वो होता है, मजेदार होता है, खून खराबी वाला होता है, इसलिए इंटरेस्टिंग लगता है। तो ये आप इसी रूप का ये भी हम लोग का नाटक अब जो है unnatural एंड एक्सीडेंटल डेथ भी अब रिवेंज में आया। अब देखिए रिबेका कैसे बदला लेती है। Rebecca stabs Gilbert in a car and kills him. उसको छुरी भोंक देती है और कार में उसको मार देती है, अपना बदला ले लेती है। उसकी मम्मी को मारा है और मम्मी के खून का बदला ये ले लेती है। She shows her protest against social discrimination ठीक है, the media and the government. और इस मार के वो क्या दिखाती है, अपना प्रोटेस्ट, प्रोटेस्ट दिखाती है। सामाजिक में जो हेर माने गंदा विचार है, उसकी मम्मी को मार दिया तो ये भी मार देती है, प्रोटेस्ट दिखाती है अपना। और मीडिया और अखबार वाला क्या किया, उस मर्डर को उसको छिपाते गया, एक मर्डर दो मर्डर तीन हुआ, लेकिन अखबार पब्लिश नहीं किया, सरकार कुछ एक्शन नहीं ली, इससे लगातार दस दस औरतों का मर्डर हो गया। तो अब क्या है, वो अपना प्रोटेस्ट दिखाते हैं किसके खिलाफ, ये डिस्क्रिमिनेशन के खिलाफ, तुम किए तो हम भी कर देते हैं। मीडिया के अखबार के खिलाफ भी प्रोटेस्ट दिखाती है और सरकार के खिलाफ। सरकार कुछ नहीं करती है तो अपने हाथ में कानून लेकर वो मर्डर कर देती है। Because of hushing up ten women were murder, और चुपचाप दाबने के कारण सरकार एक्शन नहीं ली, अखबार भी कुछ प्रेस नहीं दिया, हशिंग दस दस औरतों का मर्डर हो गया। ठीक है, अब हमको लगता है ये लास्ट पेज है, लास्ट पेज है, हाँ लास्ट पेज है। अब देखिए, अब लास्ट पेज में बढ़िया देना है, ठीक है, लास्ट पेज। अब देखिए, the title of the drama is appropriate. प्राय टाइटल को समझाना चाहिए तब अच्छा आंसर होगा। कोई टाइटल पोएम हो या नॉवल हो या ड्रामा हो, टाइटल को समझाइए। The killing of native women is unnatural. और जो औरतों को मार दिया, पुराने बासिंदों को मार दिया दस, ये unnatural है, ठीक ना, नेचुरल, अच्छी बात नहीं है। To hide the crime the press consider the death accidental. को छिपाने के लिए क्या कर देता है प्रेस, कैपिटल पी होगा। हम अगर डिक्शनरी देखें तो प्रेस अखबार क्या करती है, क्या करता है अखबार, क्या करता है, उसको अगर एक्सीडेंटल डेथ है, ये मर्डर नहीं हुआ है, तो इसीलिए दोनों दे दिया है टाइटल के, unnatural and एक्सीडेंटल, इसलिए इसलिए क्या टाइटल जो है फिट, अप्रोप्रिएट है मतलब फिट है। अब कंक्लूजन देना है। To conclude, unnatural and accidental women, women plural है, ये है, is a powerful drama against and gender discrimination. किसके खिलाफ ये ड्रामा है? रेशल, जात के नाम पर, ये सब जो रेस के नाम पर जो सब अन्याय होता है उसके खिलाफ है। और जेंडर डिस्क्रिमिनेशन, औरतों को जो सताया जाता है उसके खिलाफ भी ड्रामा है। खलनायक क्या करता है, औरत को मारता है, और ये प्रोटैगनिस्ट क्या करती है, औरत होकर पुरुषों को मार देती है। ये तो इस ड्रामा में ये प्रोसेस दिखाया गया है। ठीक है, दैट्स ऑल, थैंक यू। और ये तो हम देते रहते हैं ना हेल्प टीबी पेशेंट के लिए, आप लोग बहुत जो मदद की है उनको बहुत बहुत धन्यवाद। और आपको क्या कहते हैं, यदि और दे सके तो दीजिए, नहीं तो कोई प्रेशर आप पर नहीं है। That's all, thank you very much.